वसीम रिजवी इस्लाम छोड़कर बने हिंदू, डासना के यति नरसिंहानंद ने सनातन धर्म में कराया शामिल। हरे निशान में खुलने के बाद शेयर बाजार में उतार चढ़ाव, सेंसेक्स टूटा। ओमिक्रॉन को लेकर केरल सरकार का आदेश, बिना इजाजत मीडिया बातचीत न करे, स्वास्थ्य अधिकारी ने कहा। कड़ाके की ठंड की चपेट में उत्तराखंड, चोटियों ने ओढ़ी बर्फ की सफेद चादर। उत्तराखंड में 4 सप्ताह से लगातार बढ़ रहा कोरोना संक्रमण। नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तराखंड बुलेटिन की। खबर मसूरी से है, जहां पर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत धनौल्टी विधानसभा के पर्यटन ग्राम बंगलों का काड़ी पहुंचे। वहीं ग्रामीण महिलाओं ने अपनी हरीश रावत का फूल मालाओं से स्वागत किया। इस मौके पर हरीश रावत ने महिलाओं के बीच जाकर चौपाल की ग्रामीणों ने अपनी समस्याओं को हरीश रावत से साझा किया। इस मौके पर हरीश रावत ने कहा कि कांग्रेस हमेशा गांव और देहात के विकास की बात करती है। उन्होंने कहा, पिछले विधानसभा चुनाव में कहीं ना कहीं कांग्रेस से कमी रही होगी, जिससे जनता ने उनका समर्थन नहीं लिया, तो कांग्रेस उन समर्थन को ढूंढने का प्रयास कर रही है।
ये हमारे पूरे अभियान का एक हिस्सा है। मैं सभी विधानसभा क्षेत्रों में जाने का प्रयास कर रहा हूँ और उस दौरान कई जगह कांग्रेस के घोषित कार्यक्रम के अनुसार हम गांवों में रात्रि प्रवास भी कर रहे हैं। अभी तक ऐसे 18।
पूर्व कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य और पूर्व विधायक संजीव आर्य पर बाजपुर में हुए हमले के विरोध में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जिला मुख्यालय गोपेश्वर पर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए नारेबाजी की और सरकार का पुतला फूंकते हुए हमले की निंदा करते हुए हमले में दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। देवेंद्र प्रधान की विधानसभा ज्वालापुर के ग्राम गढ़मीरपुर पहुंचने पर सैकड़ों मुस्लिम समाज के लोगों ने गर्मजोशी के साथ फूलमालाओं और ढोल नगाड़ों के साथ जोरदार स्वागत किया। उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं से गठबंधन को मजबूती देने, पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाने के लिए काम करने को कहा। वहीं देवेंद्र प्रधान ने कहा कि यदि पार्टी हाईकमान से उन्हें टिकट देती है तो वो लोगों का सेवा के लिए हमेशा उनके द्वार पर खड़े रहेंगे और किसी भी व्यक्ति को अपनी शिकायत लेकर इधर उधर नहीं भागना पड़ेगा।
ये कहना है कि सभी लोग बड़े खुले मन से, खुले दिमाग से इस आने वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट करेंगे। मेरा सबसे यही निवेदन है सभी क्षेत्रवासियों से, और जितने भी लोग आपको कैमरे के माध्यम से मुझे देख रहे हैं उनसे भी यही अपील है, किसी के झांसे में नहीं आएंगे। तुष्टिकरण की राजनीति करने वाले लोगों से ये हमेशा बच के रहेंगे और किसी प्रलोभन में भी ये लोग नहीं आएंगे और ये सब एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी को वोट करेंगे।
अच्छा, इन लोगों के द्वारा बीजेपी को पहले पूर्व में वोट दिए गए हैं, लेकिन जो वर्तमान जनप्रतिनिधि हैं उससे लोग आहत हैं कहीं ना कहीं। तो आपके द्वारा जो देखने को मिलेगा लोगों को रिजल्ट, वो क्या रहेगा? जनता के बीच में रहने का जो कार्य है आपको किस तरह का रहेगा?
देखिए, जनता में जो मेरा कार्य करने का तरीका रहेगा।
चमोली के नारायण बगड़ स्वास्थ्य विभाग के सभागार में एस्क्लेपियस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड ने कंपनी के उन लोगों को सम्मानित किया जो कंपनी की आयुर्वेद की दवाओं को जन जन तक पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं और जनता को आयुर्वेदिक उपचारों और औषधियों की जानकारी देने में सक्रिय भूमिका निभा रहे हैं। इस अवसर पर Asclepius wellness centre private limited ने उपस्थित लोगों को आयुर्वेदिक उपचार और औषधियों की जानकारी दी और कंपनी से जुड़ने की अपील करते हुए कहा कि कंपनी से जुड़कर लोग अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं।
जिन्होंने विकट परिस्थितियों में भी लोगों को जागरूक करने का कार्य किया और कंपनी के द्वारा जो एक अचीवमेंट है, ब्रॉन्ज लेवल से जो शुरुआत होती है, जानकी मैम के द्वारा वो ब्रॉन्ज लेवल बहुत कम समय में उसको पार किया गया। हमारी लक्ष्मी मैम के द्वारा सिल्वर लेवल को यहाँ पे पार किया गया। तो इनके जो हमारी आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं, निश्चित तौर पे लोग इसके बारे में जान रहे हैं। धीरे धीरे हमारा एक मिशन है कि हम लोगों को स्वस्थ बनाएं और हमारी जो पुरानी आयुर्वेदिक पद्धति है उससे लोग जिएं। आज।
उत्तराखंड में मौसम ने करवट बदल ली है। सुबह से धूप और बादलों की आंख मिचोली के बाद दूसरे दिन मैदानी इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश हुई, जबकि गंगोत्री, यमुनोत्री समेत अन्य चोटियों पर भी बर्फबारी का दौर जारी है। मसूरी में बारिश के साथ ओलावृष्टि हुई। राज्य मौसम विभाग केंद्र के अनुसार आज कहीं कहीं हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं 2500 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में हिमपात की संभावना है। खबर रानीपुर से है, जहां पर विधानसभा हरिद्वार की रहने वाली एक बेटी ने संगीत प्रतियोगिता में पहला स्थान हासिल कर राज्य और देश का नाम रोशन किया है। भारतीय प्रजापति हरिज ऑर्गेनाइजेशन ने फूल मालाओं से उनके घर जाकर उनका स्वागत किया। उनमें रानीपुर विधानसभा से कांग्रेस के प्रत्याशी तेलूराम प्रधान ने गुलदस्ता भेंट कर उनका मान बढ़ाया। उनका ये भी कहना है कि देश की हर बेटी अपने माता पिता के साथ देश का भी नाम रोशन करे।
हरिद्वार की बेटी ने नाम रोशन किया है, जिसके बाद उन्हें सम्मानित किया गया। तस्वीरें देख सकते हैं आप किस तरह से। और ये भी बोला गया है कि जिस तरह से हरिद्वार की बेटी ने नाम रोशन किया, अपने माता पिता के साथ ही देश का भी नाम रोशन किया जाए। बारिश हो या फिर सूखा, अब मक्के की फसल खराब नहीं होगी, रोग भी ना के बराबर लगेंगे और पैदावार भी बढ़ेगी। ये सब संभव होगा मक्के की नई प्रजाति से। गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय पंतनगर के विज्ञानी मक्के की जंगली जीन से इसे विकसित करने में जुटे हैं। देश के विभिन्न हिस्सों में पहले साल के परीक्षण में इसके बेहतर परिणाम मिलने से विज्ञानी उत्साहित हैं। दूसरे वर्ष के परीक्षण के परिणाम अप्रैल में आएंगे। इसके बाद इस प्रजाति को नाम देते हुए बाजार में उतारा जाएगा। खबर चमोली से है, जहां पर बारिश और बर्फबारी की ठंडी फुहारों की वजह से पर्यटकों और स्थानीय लोगों में खुशी का माहौल बना हुआ है। बता दें कि रूपकुंड, आली, वेदनी, बुग्याल, बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब और ओली जैसे पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हो रही है। वहीं निचले इलाकों में ठंड बढ़नी शुरू हो गई है और पहाड़ी इलाकों में पारा शून्य से नीचे गिर गया है। बता दें बर्फबारी होने से जहां पर्यटकों में खुशी है, वहीं स्थानीय लोगों में भी ठंड के बावजूद पर्यटकों की अच्छी आमद होने की उम्मीद में खुशी का माहौल है। तो बर्फबारी और मौसम में जो करवट ली है उससे इलाके में ठंड का माहौल है, पारा शून्य के नीचे जा चुका है। मौसम अच्छा होने की वजह से पर्यटक भी आ रहे हैं, जिसकी वजह से बाजार में आमदनी बढ़ने की बात से भी लोग खुश नजर आ रहे हैं। जहां चमोली से ये खबर सामने आई है, बारिश और बर्फबारी की वजह से पर्यटकों और स्थानीय लोगों में खुशी का माहौल देखने को मिला है। उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.